अब आप भी एक ही WhatsApp में दो अकाउंट ऐड कर पाएंगे, आपको दूसरे अकाउंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको बिजनेस अकाउंट की ज़रूरत पड़ेगी। आप एक ही WhatsApp में जो एक WhatsApp मेन होता है उसी में आप और सारे नंबर ऐड कर सकते हैं, दूसरा नंबर ऐड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में सिखाएंगे आपको स्टेप बाय स्टेप, बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाली है। WhatsApp का नया अपडेट आया 2024 में, अगर आपने WhatsApp अपडेट नहीं किया है तो अपडेट जल्दी से कर लीजिए। अपडेट करने के लिए आपको क्या करना होगा, अपडेट करने के लिए प्ले स्टोर पर जाना होगा। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको इस पर लिखना है WhatsApp, उस पर अपडेट का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप अपडेट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना WhatsApp ओपन करना है। आपको ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, इस करने के बाद आपको थ्री आइकन यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सेटिंग के ऑप्शन पे जाना है। सेटिंग के ऑप्शन पे जब आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे ये पहला जो ऑप्शन है मिल जाएगा। आप देख रहे हैं क्यू आर कोड, इसके बराबर में जस्ट आपको आइकन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये पहला नंबर ऐड हुआ है, इसमें आप दूसरा नंबर भी ऐड कर सकते हैं। आप दूसरा नंबर ऐड करने के लिए इसलिए बता रहा हूँ मैं, एक ही WhatsApp में आप दो तीन नंबर ऐड कर सकते हैं। और आपको ये नहीं कि WhatsApp बिजनेस ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा तभी आपका चल सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। आप बहुत आसानी से ईजिली स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में सीख सकते हैं। अगर आपको दूसरा अकाउंट ऐड का नंबर आपको अपने WhatsApp में ऐड करना है तो आपको यहाँ पर ऐड अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद कुछ इस तरीके से आ जाएगा Add Another Account. आपको न्यू अकाउंट अपना ऐड कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों में ये प्रॉब्लम होती है कि मेरे एक फ़ोन में एक ही WhatsApp चलता है, या मैं WhatsApp चल, दूसरा चलाने के लिए मुझे दूसरा बिजनेस वाला ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। तो आपको ऐसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसी से आपको सब कुछ चल सकता है। तो आपको दूसरा नंबर ऐड करने के लिए आपको एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इस तरीके से आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, एंटर योर मोबाइल नंबर, आपसे आपका नंबर पूछेगा। जो भी आप दूसरे नंबर अपना डालना चाहते हैं तो उस पर ऐड कर देना है। जैसे मैं दूसरा नंबर अपना ऐड कर दे रहा हूँ। आपको नंबर ऐड करने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको एग्री कर देना है। एग्री करने के बाद यहाँ से आपका WhatsApp चालू हो जाएगा। इस तरीके से आप कर सकते हैं, एक WhatsApp में दो अकाउंट चला सकते हैं बहुत आसानी से। स्टेप बाय स्टेप आपने सीख लिया। वीडियो आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। चैनल पर हमारे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को प्रेस कर दीजिए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कोई नई वीडियो लेके आप।